सॉरी ये तो पहला क्वेश्चन हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन एक और कर लेते हैं। से क्वेश्चन टू, अगर उसने बोला कि find approximate value of cube root of 123, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्यूब रूट ऑफ 123 अगर मैंने सोचा तो मेरे को सबसे पास में कौन सा पॉइंट दिखाई देगा, 125, उसका क्यूब रूट कितना होगा, 5, ठीक है। तो अगर हमने 123 की बजाय अगर x का वैल्यू 125 ले लें तो फिर y का वैल्यू क्यूब रूट बन के कितना आ जाएगा, 5, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो जो फंक्शन है y is equal to f x, वो कितना हो गया, क्यूब रूट ऑफ x, ठीक है। और जिस पॉइंट हम a की बात कर रहे हैं वो हमने ले लिया 125 x का वैल्यू, तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा, 5। तो ये हमारे लिए x हो गया, ये y हो गया, ठीक है। तो जो 123 है that is nothing but 125 minus two, तो अगर हमारे लिए ये x है तो ये माइनस टू कितना हो गया, डेल्टा x हो गया। तो जो हम b बात कर रहे थे 123 कॉमा ये चाहिए हमें, तो ये हो जाएगा x प्लस डेल्टा x और ये हो जाएगा y प्लस डेल्टा y जो चाहिए। मतलब अगर हम वैसे बात करें तो x का वैल्यू कितना है 125, डेल्टा x का वैल्यू कितना है माइनस टू, y का वैल्यू कितना है 5 और डेल्टा y बेसिकली चाहिए, ठीक है। तो बाकी सब तो सेम ही है। अगर हमें मान लिया f of x plus delta x चाहिए तो हमने क्या बोला, that is nothing but y plus delta y, that is approximately y plus delta y को लिखते हैं delta x into d y by d x. याद करने के लिए हमने बोला था कि ये डेल्टा और डी एक्स कट जाएगा टाइप्स, तो डी वाई बच जाएगा। So this is equals to, लगभग इक्वल्स टू, अगर इसकी तरफ से बात करें तो ये लिख ही लिया, चलो x plus delta x, this is approximately equals to y का वैल्यू रखा वो कितना है यहाँ से फाइव, फाइव प्लस डेल्टा x का वैल्यू रखा वो कितना है minus two into d y by d x evaluated at a, तो ये कितना x raise to one by three, इसको इवेल्युएट किया ए पे तो आ जाएगा one by three into one upon x raise to power two by three evaluated at a. So f of x plus delta x is approximately equals to 5 minus 2 by 3 into x का वैल्यू कितना है, पॉइंट ए के लिए x का वैल्यू कितना है 125, तो 125 One twenty five raise to power two by three, ये ठीक है। तो वो वन ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट ले लिया, वो फाइव आ जाएगा, उसका स्क्वायर ले लिया तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। So this is equals to five minus two by three into one upon twenty five, या फिर हमने इसको ऐसे लिख लिया फाइव माइनस ऊपर नीचे चार से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ऊपर तो कितना हो जाएगा एट, नीचे कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव इंटू फोर कितना होगा हंड्रेड, तो उसको ऐसे भी लिख लिया, ये ठीक है। So this is five minus zero point zero तीन से डिवाइड कर लिया, ठीक है। अप्रोक्सीमेट आंसर देना है तो अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो बताएगा डेसिमल के मतलब ऑप्शन ऑप्शन देख के बता सकते हैं, इस तरह से कुछ वैल्यू आएगा, ठीक है। तो ये तो कितना हो गया, इससे अप्रोक्सीमेट कर दिया हमने, तो five point zero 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 और इसको लिखा zero point two six seven, तो घटा दिया, कितना हो जाएगा यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो this is equal to four point seven three three, f of x plus delta x, f of x plus delta x, f of x plus delta x. ये है क्या वैसे square root of one twenty three, यही था क्वेश्चन में, ठीक है। स्क्वायर रूट नहीं मतलब क्यूब रूट ऑफ, तो क्यूब रूट ऑफ 123 कितना आया अप्रोक्सीमेटली four point seven three three, ये ठीक है, ये आंसर होगा अप्रोक्सीमेशन के हिसाब से। लॉजिक बहुत सिंपल है, चाहे कोई भी फंक्शन हो, ये ठीक है, ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, थर्ड क्वेश्चन, ये ठीक है, that says find approximate change in the volume V of a cube of side x meters caused by increasing the side by 2%। मतलब एक क्यूब दे रखा है, उसका साइड एक्स है, फिर हमने क्या किया, उसका एक्स है तो वॉल्यूम आ जाएगा, एक्स क्यूब आ जाएगा। अब हमने क्या किया, जो साइड है उसको लगभग दो टू परसेंट से बढ़ा दिया तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा ऑफकोर्स। तो हमें अब ये बताना है कि लगभग कितना चेंज आएगा वॉल्यूम में। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे y का काम v कर रहा है, ये ठीक है। तो वॉल्यूम v तो मान लिया कितना हो गया एक्स क्यूब, तो जो पॉइंट हम a बोल रहे हैं x कॉमा वाई, वो तो ये हो गया, y का काम v कर रहा है, ये x कॉमा we हो गया, ये x का काम कर रहा है, ये y का काम कर रहा है, ये ठीक है। फिर उसने क्या बोला, डेल्टा x कितना है, x हमने कितना बढ़ाया है, उसने बोला कि दो परसेंट बढ़ा दिया, तो दो परसेंट का मतलब क्या है, two by hundred times x, इतने मीटर्स बढ़ा दिया हमने, तो this is point zero two x, ये ठीक है, ये बढ़ गया।
ठीक है, तो उससे क्या हो गया, जो b है वो कितना हो जाएगा, x plus zero point zero two x comma, ये अब हमें चाहिए कि नया वॉल्यूम क्या है, तो ये x प्लस डेल्टा x की तरह काम कर रहा है, यहाँ पे जो आएगा वो y प्लस डेल्टा y की तरह काम करेगा। ठीक है, तो वॉल्यूम अप्रोक्सीमेट ये ठीक है न्यू, वो कितना हो जाएगा, पुराना वॉल्यूम प्लस डेल्टा वी, ये हो जाएगा। ठीक है, हमें तो केवल चेंज इन वॉल्यूम पूछा है, तो हमें तो केवल डेल्टा वी चाहिए, तो हमें ये लिखने की जरूरत ही नहीं। ठीक है, हमें तो डेल्टा वी चाहिए which is approximately equals to delta x into d y by d x होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा डेल्टा एक्स इंटू वाई का काम कौन कर रहा है, वी, यहाँ पे v is a function of x, तो वो हो जाएगा d v upon d x at point A. ठीक है, कोई बात नहीं, दिस इज इक्वल्स टू, या फिर delta v is approximately equals to delta x कितना हो गया यहाँ से zero point zero two x, ये हो गया। D v upon d x कितना हो गया, इसको डिफ्रेंशिएट किया तो वो आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, और उसको x बराबर x पे इवेल्युएट कर लिया, क्योंकि a का भी x कोऑर्डिनेट x ही बोल दिया उसने। ठीक है, तो ये आ गया। तो this implies delta v is approximately equals to three into two कितना होगा सिक्स, तो zero point zero six x cube इतने मीटर क्यूब चेंज हो जाएगा, मतलब इतना लगभग वॉल्यूम बढ़ जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। बढ़ क्यों गया, क्योंकि पॉजिटिव आए, अगर नेगेटिव आता तो वॉल्यूम घट जाता। बड़ा आंसर ये है इस क्वेश्चन का। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर सकते हो, ये ठीक है।